Hey guys, welcome back to our YouTube channel lifewithalinaaiza में आपको बहुत सारा वेलकम है। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी वीडियो लेके आई हूँ जो कि है माई wedding shoes collection. माई में आप इस तरह कह सकते हैं कि जो मेरे और आयज़ा के wedding के shoes होते हैं, जो कि हमारे wedding के इवेंट आते हैं फैमिली में, उनमें हम किस तरह के shoes वेयर करते हैं, तो आज मैं आप लोगों के साथ उनकी कलेक्शन लेके आई हूँ। आप लोग देख सकते हैं आपको यहाँ पे बहुत डिफरेंट डिफरेंट से shoes नज़र आ रहे हैं। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल से बताऊंगी कि आप लोगों ने अगर wedding के shoes लेने हैं या आप लोगों की शादी आने वाली है या किसी की फैमिली में शादी आने वाली है तो आप किस तरह के shoes ले सकते हैं, आजकल कौन सा स्टाइल इन है, पाँव में पहने हुए कौन सा ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। तो आपने इसके लिए क्या करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को एंड तक देखना है, बेल आइकन को प्रेस कर देना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। तो चलें स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। तो सबसे पहले ये वाला सिल्वर कलर का shoes है, आप देख सकते हैं ये ecss का shoes है। स्टाइल बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। आगे की तरफ ये देख सकते हैं कितना प्यारा स्टाइल है। पूरा इसका फ्रंट साइड पे जो है ना ग्लिटरी टेक्सचर है और बैक साइड पे भी। हील जो है ना वो ब्लॉक में है, थोड़ी सी बड़ी है लेकिन बहुत ज़्यादा प्यारा है ये shoes. आप लोगों को मैं इसकी एक पूरी लुक दिखा रही हूँ किस तरह का shoes लग रहा है, बहुत ज़्यादा प्यारा है। ये मे बी अभी भी ecss पर हो तो आप लोगों ने लेना हो तो परचेज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपको इसके ओवरऑल एक लुक दिखा रही हूँ किस तरह का ये पाँव में पहना हुआ लग रहा है। ये मैंने ट्राई करके भी आप लोगों को दिखा दिया है, कुछ इस तरह का लग रहा है, बहुत ज़्यादा प्यारा है। फ्रंट से इस तरह की लुक आ रही है, साइड से इतनी प्यारी लुक आ रही है इसकी, बहुत ज़्यादा पहना हुआ अच्छा लग रहा था। नेक्स्ट shoes की तरफ चलते हैं कि हमारा सेकंड shoes है सिल्वर कलर और गोल्डन कलर और ब्लैक, तीन बेसिक कलर तो आप लोगों ने मस्ट रखने हैं। तो ये गोल्डन कलर की बात कर लेते हैं। ये उसके आगे की तरफ पूरे स्टोन्स जो है ना वो लगे हुए हैं, पूरा स्टोन हो वर्क हुआ हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। और जो है ना ये स्पॉटिंग हील में है, ग्लिटरी इसका पूरा टेक्सचर है, कितना प्यारा लग रहा है साइड से, आप लोग देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा खूबसूरत था, सारे स्टोन्स एम्बेलिश्ड हुए हुए थे फ्रंट साइड पे, बहुत ज़्यादा प्यारे लग रहे थे। अब मैं ये कह सकती हूँ कि कैमरा ना इस shoes के साथ जस्टिफाई नहीं कर रहा, इतना प्यारा इस shoes का माशाल्लाह से काम है ना। ये मेरा मोस्ट फेवरेट shoes है wedding कलेक्शन में। आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट shoes ये गोल्डन कॉपर ब्लैक कलर का shoes है। ये वाला कलर भी मस्ट होना चाहिए भाई आपके कलेक्शन में, क्योंकि इस तरह के बहुत ज़्यादा ड्रेसेस होते हैं जो जिनके साथ इस तरह के कलर्स जाते हैं। आप लोग को दिखा रही हूँ इसके ऊपर पूरा ग्लिटरी चंकी ग्लिटर्स होते हैं, उस तरह का टेक्सचर है, बट इसके ग्लिटर्स जो है ना उनका फॉल आउट नहीं है बिल्कुल भी, बिल्कुल इन्होंने पक्के स्टिक किए हुए हैं shoes के साथ। पीप टो shoes है, बैक से जो है ना वो बैकलेस है और एंकल स्ट्रैप है। तो आप लोगों को पूरी एक ओवरऑल इसकी लुक दिखा रही हूँ। हील कितनी प्यारी है, थोड़ी सी ब्लॉक है। उसके बाद ये इसके ना ट्राई करके भी मैंने आप लोगों को दिखा दिया है। ये कुछ इस तरह का लग रहा है, कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। बारबी टाइप ये shoes है, बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा है।
हील्स बहुत ज़्यादा प्यारी हैं, कंफर्टेबल बहुत ज़्यादा है shoes. उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट shoes की तरफ। ये थोड़ा सा न्यूड कलर में shoes है, आगे की तरफ बकल दिया हुआ है, पूरा लेदर इसका टेक्सचर है shoes का, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। इसके लिए मैं कहूँ ना कि कितना कंफर्टेबल है तो मैं बता नहीं सकती कितना है। ये stylo से मैंने लिया था shoes, ये बहुत ज़्यादा प्यारा छोटी सी ब्लॉक हील है, क्योंकि मोस्टली लोग जो है ना वो हील्स पहन लेते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं वो हील्स में कंफर्टेबल नहीं होते, तो मैं उन्हें कहूँगी आप लोग थोड़ी सी ब्लॉक हील में shoes लिया करें, बहुत ज़्यादा ना लिया करें, लेकिन इस तरह का shoes लिया करें कि पहनने में कंफर्टेबल हो। तो इस तरह के shoes जो है ना अगर आप लेंगे तो ये पहनने में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं और थोड़ी सी प्यारी सी वाइब भी देते हैं, मतलब पूरे ड्रेस को उठा देते हैं इस तरह के shoes. और ये कलर कुछ इस तरह का है ना कि आपके हर तरह के ड्रेस के साथ जाने वाला है, बहुत प्यारा न्यूड सा कलर है। तो इसको आप लोग, मैं आपको इसकी पूरी लुक दिखा रही हूँ किस तरह का लग रहा है, स्टाइल कैसा है, बक्कल किस तरह का है, तो ट्राई करके भी दिखा देती हूँ। ये कुछ इस तरह का लग रहा है पाँव में, आगे की तरफ बकल है, आप इसको टर्न करके देखें तो कुछ इस तरह की लुक आ रही है पाँव से। बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था पाँव में और थोड़ा सा लाइक बहुत ज़्यादा फैंसी भी नहीं था, और ये भी कह सकते हैं आप फैंसी ड्रेसेस के साथ पहन सकते हैं। नेक्स्ट shoes है मेरा ये metro का, ये बहुत ही बेसिक सा shoes है, ये I think सबके पास होना चाहिए। ये कलर जो है ना ये भी काफ़ी ड्रेसेस के साथ जाने वाला है, तो ये वाला shoes का आप लोगों ने ज़रूर लेना है इस कलर में shoes. आगे की तरफ सारा स्टोन वर्क हुआ हुआ है, बैकलेस है ये shoes, और जो एंकल स्ट्रैप है ना वो लगी हुई है। एंकल स्ट्रैप वाले shoes जो होता है ना वो मुझे बहुत ज़्यादा पर्सनली पसंद है, क्योंकि वो जो है ना आपके पाँव की ग्रिप रखते हैं। अगर आप थोड़े ओपन shoes लेंगे या कोट shoes लेंगे ना, उसमें थोड़ा सा ये होता है कि shoes निकल ना जाए, कंफर्टेबल नहीं होता। एंकल स्ट्रैप में ये होता है कि आपके पाँव की ग्रिप रहती है। पाँव में देख सकते हैं आप लोग पहना हुआ कितना अच्छा लग रहा है, डिसेंट सा लग रहा है। ये मुझे बहुत ज़्यादा एलिगेंट लगा है shoes, बहुत ज़्यादा प्यारा है और आप देख सकते हैं बहुत कंफर्टेबल था ये shoes. तो आप इस तरह के shoes भी ना अपनी कलेक्शन में रख सकते हैं, बहुत प्यारे लगते हैं, ट्रेंडी लगते हैं, हर तरह की ड्रेस के साथ जा सकते हैं। आज चाहे आप वो बहुत ज़्यादा हैवी फैंसी ड्रेस हों, लाइट से ड्रेसेस हों, सबके साथ जाएंगे। नेक्स्ट shoes ये है, पीपटो shoes है ecss का, आप लोग देख सकते हैं बैकलेस है, इसकी हील बहुत डिफरेंट है, आप लोग देख सकते हैं कितनी क्यूट सी हील है। ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था मुझे shoes, कलर बहुत ज़्यादा प्यारा है, लाइट सा गोल्ड कलर है और बड़ा अच्छा लग रहा था ये कलर। और लाइक ग्लिटरी इसका ना आगे की तरफ बकल लगा हुआ है, बहुत प्लेन सा इसका पूरा जो है ना टेक्सचर है shoes का, बहुत अच्छा लग रहा था। इस तरह के shoes भी ज़रूर होने चाहिए आप लोगों के पास। इसको मैंने ट्राई करके दिखाया था, वो क्लिप मुझसे डिलीट हो गया है, तो सॉरी फॉर that. But आप लोग ऐसे भी देख सकते हैं shoes कितना प्यारा लग रहा है, आप लोग इमेजिन कर सकते हैं shoes पाँव में पहना हुआ कितना प्यारा लग रहा है। अगर इस तरह का कोई shoes मुझे नज़र आ गया पाँव में पहने हुए तो मैं उसकी क्लिप जो है ना वो साथ अटैच कर दूंगी, उसकी पिक्चर या इमेज जो भी होगी अटैच कर दूंगी साथ, तो आप लोग देख सकते हैं इस तरह के shoes कैसे लगेंगे पाँव में पहने हुए।
उसके बाद नेक्स्ट shoes है हमारे पास ये वाला सिल्वर, जो मैंने स्टार्टिंग में सबसे फर्स्ट आपको सिल्वर दिखाया था ना, ये उससे बिल्कुल डिफरेंट है। वो थोड़ा सा पीपटो shoes था, ठीक है। इसकी हील बहुत डिफरेंट है, इसका काम बहुत डिफरेंट है। ये थोड़ा सैंडल टाइप में shoes आता है, पूरा इस पे स्टोन वर्क है, सिल्वर कलर के स्टोन लगे हुए हैं, बड़ा अच्छा सा क्रिस क्रॉस सा डिज़ाइन है। हील बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, हील पर बहुत प्यारा काम हुआ हुआ है। तो इस तरह के shoes जो होते हैं ना, पहने हुए बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। छोटी सी हील है, कंफर्टेबल सी हील है इसकी, क्योंकि आगे से अगर स्पॉटिंग हील ना हो ना तो कुछ shoes ऐसे होते हैं वो कंफर्टेबल नहीं होते पहने हुए, लेकिन इसके आगे की तरफ स्पॉटिंग हील नहीं है, फिर भी ये बहुत कंफर्टेबल है। इसकी भी मैं आपको ट्राई करके दिखा देती हूँ लुक कैसी आ रही है। तो ये कुछ इस तरह का लग रहा है। ये थोड़ा सा मैंने इसको लूज़ बांधा हुआ है, तो आप लोग उसको इग्नोर करें और आप लोग इसकी लुक देखें किस तरह का लग रहा है पाँव में, बहुत अच्छा लग रहा है। ये बेसिकली आइज़ा का shoes है, तो ये मुझे थोड़ा सा लूज़ है, तो आप लोग देख सकते हैं ये कितना प्यारा लग रहा है पाँव में। इसकी बैक साइड देख सकते हैं, हील्स किस तरह की हैं, बहुत प्यारा लग रहा था ये भी। उसके बाद नेक्स्ट shoes आता है ये वाला, मैंने रिसेंटली stylo से परचेज़ किया था। ये अभी भी वहाँ पे उनके आउटलेट पे होगा, आप लोग जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। ये बहुत ज़्यादा प्यारा है। आगे की तरफ लाइट सा इन्होंने ना जो है ना वो सारा स्टोन वर्क दिया हुआ है। हील जो है ना पीछे की तरफ पेंसिल है, छोटी हील है, बहुत ज़्यादा बड़ी पेंसिल हील नहीं है, कंफर्टेबल सी हील थी, पहनने में बहुत अच्छा था, बैकलेस था, एंकल स्ट्रैप था। इसकी कुछ लुक दिखा रही हूँ मैं, ओवरऑल इस तरह की लुक आ रही है। उसके बाद फ्रंट साइड मुझे बहुत अच्छी लग रही थी, तो उसके बाद पाँव में बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा था, इसलिए मैंने ये लिया था, क्योंकि ग्लिटरी भी shoes मैंने ले लिए थे, बहुत ज़्यादा हैवी स्टोन वर्क भी ले रहा था। अब कुछ लाइट सा मुझे चाहिए था इस बार ना, तो मैंने ये वाला shoes लिया। ये पाँव में कुछ इस तरह का लग रहा है, पाँव में बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा है। और इसकी ना कप आपने अगर ड्रेस पहना ना उसके साथ प्रॉपर लुक आएगी। ये shoes बहुत ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। आजकल ना मैं इस तरह के shoes नेट पे देख रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना ये जो है ना वो परचेज़ किया जाए। बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा लग रहा था, हील बहुत ज़्यादा प्यारी थी, आप लोग देख सकते हैं कितनी शाइनी सी हील लग रही है। उसके बाद नेक्स्ट shoes जो आता है ना वो अब बहुत ज़्यादा आपको कलर दिखा रही है, गोल्ड, कॉपर, ब्लैक, सिल्वर। अब थोड़ा सा कोई डिफरेंट कलर भी तो होना चाहिए ना भैया आपके पास wedding shoes में। तो ये वाला कलर देख सकते हैं। इस shoes की जो है ना वो पहनने के बाद प्रॉपर लुक आती है और कोई बहुत ही खूबसूरत सी लुक आती है। आप इसको मैं ट्राई करके भी आप लोगों को दिखाऊंगी, बहुत ज़्यादा प्यारा लगेगा। तो चले मैं आपको ट्राई करके दिखाती हूँ। कुछ इस तरह का लग रहा है, आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा था। इसने पूरी ओवरऑल जो है ना पाँव को इतना खूबसूरत दिखा रहा था ना ये shoes, क्योंकि ये कलर कुछ इस तरह का था, स्टाइल बहुत अच्छा था, पेंसिल हील थी, थोड़ी सी बड़ी थी, बहुत ज़्यादा छोटी नहीं थी, लेकिन बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल shoes था। हल्की सी स्पॉटिंग हील थी फ्रंट साइड पे, लेकिन ये बहुत प्यारा shoes था। मैं कह सकती हूँ मेरा मोस्ट फेवरेट shoes था, क्योंकि कलर बहुत प्यारा है और वैसे भी प्यारा है। उसके बाद नेक्स्ट बात कर लेते हैं ये ब्लैक शिमरी से टेक्सचर वाले shoes की। आप लोग देख सकते हैं ये थोड़ा सा डिफरेंट है बाकी shoes के निस्बत, क्योंकि इसकी हील पे ना स्टोन वर्क हुआ हुआ है, बाकी की फ्रंट साइड पे हुआ है लेकिन इसकी हील पे हुआ हुआ है। हील के स्पॉटिंग हील की साइड पे हुआ हुआ है और बैक साइड पे पेंसिल हील की तरफ हुआ हुआ है। आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्यारा पूरा स्टोन का वर्क हुआ हुआ है इस पर और बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा है ये shoes भी। इसकी भी पूरी लुक जो है ना वो आपको पहने हुए आएगी। ये बहुत ज़्यादा मैंने यूज़ कर लिया इसलिए आपको बहुत ज़्यादा स्क्रैचेस नज़र आ रहे होंगे।
तो आप लोग देख सकते हैं इसकी हील मैंने आपको बैक साइड से दिखा दिया, फ्रंट से भी दिखा दिया सारा कुछ। आप लोग इसकी सारी लुक देख सकते हैं किस तरह का प्यारा लग रहा है ये। तो अब मैं आपको इसको ट्राई करके भी दिखा देती हूँ ताकि आपको प्रॉपर पता चले। तो ये देख सकते हैं मैंने इसको वेयर कर लिया और आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। स्पॉटिंग हील है, फ्रंट साइड पर सारा स्टोन वर्क हुआ हुआ है हील की तरफ, आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। और बैक साइड से कुछ इस तरह का लगेगा, बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा है। ये इसकी लुक है, बहुत प्यारी। नेक्स्ट shoes की तरफ चलते हैं। तो ये गोल्डन कलर में shoes है, इसकी भी स्पॉटिंग हील है। इसके ऊपर की तरफ सारा ग्लिटरी वर्क हुआ हुआ है पूरा, ये देख सकते हैं फ्रंट साइड पे ग्लिटरी वर्क हुआ हुआ है। और जो है ना ये भी बैकलेस है, एंकल स्ट्रैप के साथ है ये shoes भी। और आप लोग इसकी पूरी लुक देख सकते हैं। इसके भी बिल्कुल भी चंकी ग्लिटर्स नहीं है जो कि फॉल आउट हो जिनका, बिल्कुल लाइक स्टिक हुए हुए हैं shoes के साथ ग्लिटर्स। और नीचे स्पॉटिंग हील है, वो भी बहुत ज़्यादा प्यारी और डिफरेंट है। इसको भी मैं आप लोगों को ना प्रॉपर ट्राई करके बताती हूँ कि ये किस तरह का पाँव में लगता है। तो चलें देखते हैं। ये इस तरह का कुछ इसकी लुक आ रही है, बहुत ज़्यादा प्यारी आ रही है, डिसेंट सी आ रही है। ऊपर की तरफ एंकल स्ट्रैप है, तो एंकल स्ट्रैप की वजह से ग्रिप बहुत अच्छी आ रही है पाँव की और पूरी लुक आप देख सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा है पाँव में पहना हुआ। मैं आपको इसकी साइड लुक भी दिखा देती हूँ, ये साइड से कैसा लगता है, कुछ इस तरह का लग रहा है। ये साइड से बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा है। तो इतनी थी मेरी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।